हाय एवरीवन, दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी फाइनल हो चुका है कि रीनीट नहीं होगा और बहुत सारे स्टेटों ने जो है अपनी अपनी नीट की काउंसलिंग जो है स्टेट काउंसलिंग स्टार्ट कर दी है। तो दोस्तों ऐसे ही उत्तर प्रदेश सरकार का भी नोटिस आ चुका है कि यूपी की स्टेट काउंसलिंग भी बहुत जल्दी स्टार्ट की जाएगी। उन्होंने अभी कुछ दिन पहले एक शेड्यूल शेड्यूल उन्होंने कुछ दिन पहले एक शेड्यूल जारी किया था। उसमें उन्होंने कहा था कि अपने सारे डॉक्यूमेंट वगैरह जो है रेडी कर कर रखें और जो जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं वो भी उन्होंने दे रखे थे। और मेडिकल सर्टिफिकेट के बारे में बात की थी कि जितने भी रिजर्वेशन है वो चाहे वो सी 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 डब्ल्यू हो या फिर और भी कोई रिजर्वेशन है तो अपने रिजर्वेशन के सारे डॉक्यूमेंट रेडी करा लें काउंसलिंग की डेट अनाउंस होने से पहले पहले। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये नोटिस जो है दो अगस्त का है, फ़िलहाल का ही नोटिस है। अब इस नोटिस में जो है इन्होंने ये कहा है कि तुम्हारे जैसे हमारे पास कितने राउंड होते हैं, अगर हम ऑल इंडिया काउंसलिंग की बात करें तो उन्होंने कहा है कि हमारे इस नीट की जो काउंसलिंग होगी ऑल इंडिया काउंसलिंग, उसमें हमारे चार राउंड होंगे। चार में से पहला और दूसरा राउंड जो है नॉर्मल राउंड राउंड होंगे और बाकी तुम्हारा जो थर्ड राउंड होगा वो जो है मोपअप राउंड होगा और अगर फोर्थ फोर्थ राउंड अगर हुआ तो वो स्टे वैकेंसी राउंड होगा। तो इस नोटिस में उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है ये जारी किया है कि जो हमारा स्टे वैकेंसी राउंड होता है, अगर उसमें किसी बच्चे को सीट अलॉट होती है और वो उस सीट को जो है वहाँ एडमिशन नहीं लेता है, अपना एडमिशन कंफर्म नहीं करता करता है, तो उसमें जो हमारी जो है जमा होती है, सिक्योरिटी मनी जमा जो होती है कितनी होती है, उसमें अलग अलग होती है, उसकी शायद दो लाख है प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की और आएगी अब भी हो सकता है बीस आए या फिर तीस हज़ार आए, जितनी भी आएगी। तो उन्होंने कहा था कि इस वैकेंसी राउंड में किसी बंदे को अगर सीट अलॉट होती है और वो सीट को वहाँ एडमिशन कंफर्म नहीं कराता है, अपना एडमिशन नहीं लेता है, तो उस उस उसे जो है उसकी जो तुम्हारी सिक्योरिटी मनी उसने जो सबमिट की थी उसे जो है ख़त्म कर दिया जाएगा और नेक्स्ट ईयर की काउंसलिंग के लिए भी वो है जो है बर्खास्त कर दिया जाएगा कि वो नेक्स्ट ईयर जो जैसे अब चौबीस चल रहा है तो पच्चीस की काउंसलिंग में भी वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा। आप डायरेक्टली देख सकते हैं कि इन्होंने क्या क्या कहा है। जैसे देखो इन्होंने ये वाली बात लिखी लिखी है, यदि कोई अभ्यर्थी स्टे वैकेंसी राउंड के पश्चात प्रवेश नहीं लेता है तो ऐसे अभ्यर्थी की की जमा धरोहर मतलब सिक्योरिटी मनी जब्त कर दी ली जाएगी तथा UP NEET यूजी काउंसलिंग पच्चीस चौबीस पच्चीस के लिए प्रतिबंधित कर दिया जाएगा। आगे उसे पार्टिसिपेट नहीं करने दिया जाएगा एक साल के लिए। अब इन्होंने डाटा दिया है कि कुछ बच्चे लास्ट ईयर ऐसे थे जिसने जो है ये गड़बड़ी की थी, उनका हमने जो है एडमिशन नहीं लिया था। जैसे ये देख आप देख सकते हैं इसमें एमबीबीएस वाले भी हैं, बीडीएस वाले भी हैं, कुछ इसमें प्राइवेट मेडिकल कॉलेज भी हैं और इसमें गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज भी हैं। जैसे आप ये वाला देख सकते हैं, हमारे पास ये वाला आप देख सकते हैं ऑटोनोमस मेडिकल कॉलेज हरदोई, ये गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है उत्तर प्रदेश का। बस दोस्तों यही बताना था। Thank you.